हेलो एवरीवन, मैं हूँ astrologer Ekta. Welcome to our YouTube channel Astro Spiritual World. जैसे कि आप सबको पता है, ये सीरीज चल रही है Saturn transit के ऊपर। 24 जैन 2020 को Shani महाराज राशि परिवर्तन कर रहे हैं और उस राशि परिवर्तन का असर हर एक राशि के ऊपर किस प्रकार पड़ेगा, ये मैं इस सीरीज़ के थ्रू बताने की कोशिश कर रही हूँ। अब तक हमारी 6 राशियाँ कंप्लीट हो गई है, यानी कन्या राशि तक का प्रेडिक्शन मैंने दे दिया है। अगर अब तक आपने मेरे वो वाले वीडियोज़ नहीं देखे होंगे तो उसके लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, आप उसे देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब बात करते हैं Tula राशि के बारे में। Saturn का transit जब तक Makar राशि से रहेगा तब तक Tula राशि वालों के लिए बहुत ज़्यादा फेवरेबल पीरियड रहने वाला है। Tula राशि के लोग इस दौरान प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं या फिर कोई नया घर परचेज कर सकते हैं। इसके अलावा वो कोई नया व्हीकल भी परचेज कर सकते हैं या फिर अपने एग्जिस्टिंग घर को ही वो काफ़ी अच्छे से रिनोवेट कर सकते हैं। भले ही 24 जैन के बाद Tula राशि वाले लोगों को Shani की Dhaiya शुरू होने वाली है, लेकिन आप सबको पता है कि Tula राशि में Shani महाराज उच्च के होते हैं, इसलिए Tula राशि वाले लोगों को Shani की ज़्यादा तकलीफ नहीं होगी। जो भी Tula राशि के लोग जॉब करते हैं और इस समय पे अगर आप प्रमोशन एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो 24 जैन 2020 के बाद ऐसे कुछ चांसेस बन सकते हैं कि आपका प्रमोशन भी हो जाए और वो भी आपके घर के बिल्कुल नज़दीक। Shani की Dhaiya होने के बावजूद Tula राशि वाले लोग Shani के इस Makar राशि में होने वाले transit के दौरान बहुत सारा प्रॉफिट कमा सकते हैं, अनएक्सपेक्टेड गेन्स इन लोगों को मिल सकते हैं और उसके अलावा फाइनेंशियल कंडीशन भी Tula राशि वालों की काफ़ी इम्प्रूव होगी। Makar राशि से जब तक Shani का Gochar रहेगा तब तक Tula राशि वाले लोगों ने अपने तबीयत का ख्याल बहुत अच्छे से रखना चाहिए, क्योंकि इस दौरान आप लोगों को कुछ हेल्थ कंडीशंस बहुत ज़्यादा परेशान कर सकती है। अगर कोई पुराने हेल्थ इश्यूज आपको होंगे तो वो फिर से वापस आ सकते हैं, लेकिन एक बात बहुत अच्छी है कि अगर आप मेडिकल ट्रीटमेंट प्रॉपरली लेते हैं तो आपकी ये जो हेल्थ इश्यूज़ की कंप्लेन है वो काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। जिन Tula राशि के लोगों का एग्रीकल्चर है या फिर जो भी Tula राशि के लोग खेती बाड़ी से संबंधित काम करते हैं, तो अगर उन लोगों ने अपने फार्म में नई टेक्निक्स और मशीनरी अगर इंट्रोड्यूस की तो डेफिनेटली उनका जो प्रोडक्शन है वो काफ़ी हद तक इंक्रीज हो जाएगा। सो ओवरऑल अगर हम लोग देखें तो Tula राशि वाले लोगों के लिए ये Saturn का transit बहुत ज़्यादा फेवरेबल होने वाला है। आप लोगों को बहुत ज़्यादा मेहनत करनी है, पेशेंस के साथ और ईमानदारी के साथ आपको अपना काम करना है, तो डेफिनेटली आपको स्लो ही सही लेकिन सक्सेस बहुत अच्छा मिलेगा। सिर्फ आप लोगों को अपनी तबीयत का ख्याल रखना है और ईगो यानी घमंड बिल्कुल भी नहीं करना है।
अब बात करते हैं Vrishchik राशि वाले लोगों की। Vrishchik राशि वाले लोगों की Sadesati 24 जैन 2020 को कम्प्लीटली ख़त्म हो जाएगी। तो अब तक आप लोगों ने जितना भी स्ट्रगल किया था, जितना भी अपमान सहन किया था, जितने भी अप्स एंड डाउन्स अपने लाइफ में देखे थे, अब वो धीरे धीरे कम हो जाएंगे। Saturn का transit जब तक Makar राशि से रहेगा तब तक Vrishchik राशि वाले लोगों को थोड़ा सा लोनलीनेस एंड डिप्रेशन का फीलिंग आ सकता है। आप लोगों को ये लगेगा कि आप बहुत अकेले हो गए हैं, बट don't worry, अब धीरे धीरे आपकी फाइनेंशियल कंडीशन भी इम्प्रूव होने वाली है एंड आप लोगों के फॉरेन यानी अब्रॉड ट्रैवल करने के भी काफ़ी अच्छे चांसेस रहेंगे। Vrishchik राशि वाले लोगों के अपने बच्चों से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स थे वो अब धीरे धीरे सॉल्व हो जाएंगे। इसके अलावा Vrishchik राशि वाले लोग कहीं दूर की धर्मस्थल की यात्रा भी कर सकते हैं। Vrishchik राशि वाले लोगों के लिए इस Sadesati के अप्स एंड डाउन्स वाले पीरियड से अब बाहर निकल के नॉर्मल लाइफ जीने के दिन आ गए हैं। नो डाउट कि काफ़ी टाइम लगेगा आपको नॉर्मल होने में, स्टेबल होने में। अचानक से कोई भी चेंज या बदलाव आपकी ज़िंदगी में एकदम से तो नहीं आएगा, बट येस डेफिनेटली जैसे जैसे आपकी Sadesati ख़त्म हो जाएगी और धीरे धीरे टाइम स्पेंड करेंगे आप अपने फैमिली के साथ, अपने वर्क प्लेस में, तो आपके लिए धीरे धीरे इम्प्रूवमेंट के काफ़ी चांसेस है। अब बात करते हैं Dhanu राशि वाले लोगों की। Dhanu राशि वाले लोगों की वृत्ति बहुत सात्विक होती है और ये लोग बहुत विद्वान होते हैं। Dhanu राशि वाले लोगों के सजेशंस बहुत सारे लोगों के लिए फेवरेबल साबित होते हैं, लेकिन 2018 एंड 19 ये 2 साल Dhanu राशि वाले लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा struggle and ups and downs वाले रहे हैं। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। 24 जैन 2020 के बाद आपकी राशि से Shani महाराज निकल के प्रवेश करेंगे Makar राशि में। सो डेफिनेटली आपको बहुत बड़ा रिलीफ अब मिलने वाला है। 24 जैन 2020 के बाद Dhanu राशि वाले लोगों को Sadesati का लास्ट फेज शुरू हो जाएगा। इस दौरान आप लोगों की फाइनेंशियल इम्प्रूवमेंट बहुत अच्छे से होगी। पैसा कमाने की नई नई अपॉर्चुनिटीज़ आपकी लाइफ में ज़रूर आएगी। Dhanu राशि वाले लोगों के लिए इस दौरान प्रॉपर्टी, घर, मकान, संपत्ति, इन सब से रिलेटेड कुछ ना कुछ मुनाफा होगा और आपके प्रॉपर्टी से और घर से रिलेटेड जो भी इश्यूज होंगे, प्रॉब्लम्स होंगे, वो बहुत आसानी से सॉल्व हो जाएंगे। इसके अलावा Dhanu राशि वाले लोग इस दौरान अनएक्सपेक्टेड गेन्स भी कमा सकते हैं। Sadesati के इस लास्ट फेज में Dhanu राशि वाले लोग बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअली ग्रो करेंगे। आप लोगों का स्पिरिचुअलिटी में काफ़ी इंटरेस्ट डेवलप होगा। इसके अलावा Dhanu राशि वाले लोग इस दौरान नया घर या फिर वाहन परचेज कर सकते हैं। आप लोग अपने काम के थ्रू बहुत सारा प्रॉफिट भी कमा सकते हैं।
Dhanu राशि वाले लोग इस दौरान अपनी जॉब में और अपने बिजनेस में बहुत बड़ा सक्सेस अचीव कर पाएंगे। आप लोगों को नई नई आइडियाज़ आएगी और आप उसे अपने काम में इम्प्लीमेंट भी करेंगे और उसमें बहुत बड़ा सक्सेस भी हासिल करेंगे। सो ओवरऑल अगर हम लोग बात करें Dhanu राशि वाले लोगों की, तो आप लोगों के लिए प्रॉस्पेरिटी के नए नए रास्ते इस दौरान ज़रूर खुलेंगे। तो इस वीडियो के थ्रू मैंने आप सबको Tula, Vrishchik और Dhanu राशि वाले लोगों के बारे में जनरल प्रेडिक्शन दिया है Saturn transit के ऊपर। अगर मेरा ये वीडियो आप सबको पसंद आए तो please don't forget to like, share, comment and subscribe. For paid consultation and personalised remedies you all can email me at ekta.khotkar@gmail.com। मैं मेरा ईमेल आईडी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, पिन कमेंट में और ऊपर मेंशन कर दूंगी। Thank you so much for watching my video. Stay tuned, take care, bye bye.